हेलो दोस्तों, yash tv पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ quality mid cap and small cap companies जिनके ऊपर आप ये Stock market crash के समय नजर रख सकते हो। लेकिन यहाँ पर कोई बड़ी पोजीशन बनाने की सलाह ये नहीं रहेगी क्योंकि मार्केट अभी बहुत ज्यादा बेरिश मोड में चला गया है। यहाँ पर मैंने कुछ क्वालिटी कंपनीज पिक करी है, इनके बिजनेस स्ट्रांग है और ये प्रॉफिटेबल बिजनेसेस है, तो Long Term के नजरिए से इन स्टॉक्स को आप जरूर देख सकते हो। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल yash tv को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें आप इंस्टाग्राम पर भी जरूर फॉलो कर सकते हो। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले डिस्क्लेमर के लिए मैं आपको पहले ही बता दूं कि इस वीडियो के जरिए मैं कोई भी स्टॉक टिप या स्टॉक रिकमेंडेशन नहीं देना चाहता। ये वीडियो मैंने बस इन्फॉर्मेशन पर्पस के लिए बनाई है, तो जो इन्फॉर्मेशन मैंने सर्च करी है वही बस आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। तो वीडियो में अगर आपको कोई भी स्टॉक इंटरेस्टिंग लगे तो इसके ऊपर आप अपनी ओर से स्टडी जरूर कीजिए और उसके बाद ही अपना डिसीजन लीजिए। हमारी लिस्ट में सबसे पहला स्टॉक है फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड। तो ये एक मिड कैप कंपनी है। फिनोलेक्स पाइप्स का ब्रांड प्रेजेंस ये India में काफी स्ट्रांग है। मोस्ट इंपॉर्टेंटली कंपनी की जो बैकवर्ड इंटीग्रेशन है ये काफी ज्यादा स्ट्रांग है, यानी कंपनी अपना रॉ मटेरियल ये खुद बनाती है और अपने प्रोडक्ट्स भी खुद मैन्युफैक्चर करती है, तो इसका काफी ज्यादा कॉस्ट बेनिफिट कंपनी को मिलता है। ये company PVC pipes and fittings की लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है India में और यहाँ पर से कंपनी अपना 60% ऑफ रेवेन्यू जनरेट करती है। इसके अलावा फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज ये agricultural pipes, casting pipes, plumbing pipes and solvent cement की भी मैन्युफैक्चरिंग करती है। कंपनी का market capital यहाँ पर 10,400 Crore रुपीस के करीब है। कंपनी की बैलेंस शीट पर सिर्फ 200 करोड़ का कर्जा है एंड रिजर्व्स एंड सरप्लस में इनके पास 3,000 Crore रुपीस का सरप्लस मनी है। तो कंपनी की बैलेंस शीट ये काफी स्ट्रांग है और इनके पास 300 Crore रुपीस का कैश इक्विवेलेंट भी पड़ा है। तो यहाँ पर कंपनी के पास कैश ये काफी ज्यादा है और इनके रिटर्न्स की बात करें तो आरओसीई कंपनी का 35% के करीब है एंड रिटर्न ऑन इक्विटी ये कंपनी का 28% पर है, जो काफी अच्छा है। स्टॉक पी रेशो की बात करें तो 12.6 का पी रेशो चल रहा है एंड इंडस्ट्री पी रेशो ये 23.4 पर है। तो स्टॉक ये अभी काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड है और ये बेयर मार्केट में स्टॉक का प्राइस और भी थोड़ा नीचे आ सकता है, तो काफ़ी डिसेंट वैल्यूएशन पर ये स्टॉक आपको मिल सकता है। तो फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज को आप जरूर अपनी watchlist में रखिए, एक क्वालिटी स्टॉक है, इनकी बैकवर्ड इंटीग्रेशन काफी स्ट्रांग है। अगर फिनोलेक्स की कोई भी कंपनी को देख लो, चाहे फिनोलेक्स केबल्स हो या फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज, दोनों की बैकवर्ड इंटीग्रेशन ये काफी स्ट्रांग है और इनकी बैलेंस शीट्स भी काफी ज्यादा पावरफुल है। तो ये स्टॉक को आप जरूर अपनी watchlist में ऐड करके रखिए। हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है रोटो पंप्स लिमिटेड। तो रोटो पंप्स ये एक रिनाउंड कंपनी है India की और ये वेरियस टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज को पंपिंग सॉल्यूशंस देती है, यानी इनके पंप्स ये बहुत सारी इंडस्ट्रीज में यूज होते हैं, जैसे कि waste water, sugar, paper, oil and natural gas, chemicals, ceramics, food and beverages, power plants, mining, defence etcetera etcetera.
तो दोस्तों यहाँ पर ये स्टॉक के बारे में मैंने आपको दो सौ रुपए के लेवल पर बताया था कि ये एच एन आई का बहुत ही फेवरेट स्टॉक है और उसके बाद ये स्टॉक ने टू सेवेंटी रुपीज का हाई रिकॉर्ड किया है। कंपनी का मार्केट कैपिटल यहाँ पर केवल 370 करोड़ रुपीस का है। इनकी बैलेंस शीट पर सिर्फ 12 करोड़ का कर्जा है एंड रिजर्व्स एंड सरप्लस में इनके पास 100 करोड़ रुपीस का सरप्लस मनी है। तो ये कंपनी की बैलेंस शीट काफी ज्यादा स्ट्रांग है और इनके पास 35 करोड़ रुपीस के कैश इक्विवेलेंट्स भी है, यानी कंपनी की काफी ज्यादा लिक्विड इन्वेस्टमेंट्स भी है जो ये कंपनी इजीली कैश आउट कर सकती है। रोटो पंप्स के रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो ये 23% के करीब है एंड रिटर्न ऑन इक्विटी ये भी डिसेंट है एट 19%। 19% के रेट से स्टॉक इजीली आपके पैसे 3 या 4 साल में डबल कर सकता है और ये स्टॉक को काफी ज्यादा अट्रैक्टिव बना देता है। प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो की बात करें तो ये 15 पर चल रहा है स्टॉक का और इंडस्ट्री पी रेशियो ये 19.4 पर है। तो काफी ज्यादा अंडर वैल्यूड ये स्टॉक है और अभी Stock market crash में ये स्टॉक ज्यादा भी नीचे नहीं गिरा है अपने 52 वीक हाई से। तो रोटो पंप्स को आप जरूर अपनी watchlist में रखिए, काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग चल रहा है फिलहाल के लिए। लेकिन अगर ये स्टॉक आपको सस्ते वैल्यूएशन में कहीं मिल जाए तो ये एक बहुत ही बढ़िया स्टॉक बन सकता है Long Term के लिए, क्योंकि यहाँ पर ये एच एन आई का काफी ज्यादा फेवरेट स्टॉक है, यानी जो करोड़पति इन्वेस्टर्स होते हैं वो यहाँ पर काफी ज्यादा इंटरेस्टेड है रोटो पंप्स में इन्वेस्ट करने के लिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में दिखाई गई इन्फॉर्मेशन ये पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, क्योंकि आपके लाइक करने से यूट्यूब मेरा वीडियो ये ज्यादा से ज्यादा लोगों को सजेस्ट कर सकता है और इस वीडियो की रैंकिंग बढ़ सकती है। तो आपके लाइक करने से इस वीडियो को बहुत ज्यादा फर्क पड़ सकता है, तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है जयकॉर्प लिमिटेड। तो टेक्सटाइल सेक्टर की ये कंपनी है। ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है woven fabrics, sacks, jumbo bags, master batches, geo textiles etcetera. इसके अलावा ये company yarn spinning and production के बिजनेस में भी काम करती है। तो कंपनी का मार्केट कैपिटल यहाँ पर 2200 करोड़ रुपीस पर है। कंपनी की बैलेंस शीट पर जीरो कर्जा है, यानी fully debt free textile company है एंड रिजर्व्स एंड सरप्लस में कंपनी के पास 1300 करोड़ रुपए का सरप्लस मनी है। कैश एंड इक्विवेलेंट्स की बात करें तो कंपनी के पास 15 करोड़ रुपए का कैश है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड ये करीब 10% का है एंड रिटर्न ऑन इक्विटी ये 6% का है। तो दोस्तों जय कॉर्प का शेयर प्राइस ये 170 रुपीज से नीचे गिरा है, काफी ज्यादा वॉलेटाइल ये स्टॉक है, लेकिन डेट फ्री है, कंपनी की बैलेंस शीट स्ट्रांग है एंड बिजनेस प्रॉफिटेबल है, इसीलिए ये कंपनी एक बहुत ही बढ़िया पिक लग रही है। तो जय कॉर्प का करंट मार्केट प्राइस ये 124 रुपीज पर चल रहा है। पिछले 3-4 दिनों में स्टॉक काफी ज्यादा हैमर हुआ है, यहाँ पर स्टॉक में काफी ज्यादा वॉलेटिलिटी है, तो थोड़ा हमें इसमें संभल कर रहना है, लेकिन ये स्टॉक काफी ज्यादा ऊपर जाने का पोटेंशियल रखता है। सो दोस्तों जय कॉर्प लिमिटेड को आप जरूर अपनी watchlist में रखिए। मुझे ऐसा लगता है कि जब भी मार्केट बाउंस बैक करता है तो ये स्टॉक अपना 52 वीक हाई वापस ब्रेक कर सकता है। हमारी लिस्ट में अगला स्टॉक है L and T finance holdings limited. तो ये एक एनबीएफसी कंपनी है। बेसिकली ये company farm equipments and commercial vehicles के लिए लोन्स प्रोवाइड करती है। इसके अलावा ये company two wheeler finance, housing finance and micro finance loans भी प्रोवाइड करती है। कंपनी का रूरल मार्केट में काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होल्ड है और यहाँ पर कंपनी अपने बिजनेस को काफी अग्रेसिवली एक्सपांड कर रही है। तो दोस्तों ये एल एंड टी ग्रुप की सब्सिडरी कंपनी है और एल एंड टी यहाँ पर प्रमोटर है विद 63% शेयर होल्डिंग। तो कंपनी का यहाँ पर अगर हम बुक वैल्यू देखें तो ये 75.9 पर है और कंपनी का शेयर प्राइस ये 79 रुपीस पर ट्रेड कर रहा है। तो बुक वैल्यू के काफी करीब स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा है। कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखें तो ये 7.86% पर है। कोई भी फाइनेंस कंपनी अगर 7% से ज्यादा कमाती है तो ये काफी ज्यादा डिसेंट माना जाता है और इनका रिटर्न ऑन इक्विटी ये 5.8% पर चल रहा है। कंपनी का मार्केट कैपिटल ये 19,600 करोड़ पर है और कंपनी की बैलेंस शीट पर 88,500 करोड़ का कर्जा भी है। नॉर्मली जो भी फाइनेंस कंपनीज होती है उनके ऊपर डेट ये ज्यादा होती है क्योंकि ये कंपनी वही पैसे को लेंड करके अपना इंटरेस्ट कमाती है। रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करें तो 16,300 करोड़ का कंपनी के पास सरप्लस मनी है एंड कैश इक्विवेलेंट्स की बात करें तो 8,400 करोड़ का कंपनी के पास कैश पड़ा है। यहाँ पर स्टॉक पी रेशो की बात करें तो ये 19.6 पर चल रहा है और इंडस्ट्री पी रेशो भी वहीं पर चल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर फाइनेंस कंपनीज के लिए ये इंपॉर्टेंट है कि ये हमेशा प्रॉफिटेबल रहे और तेजी से ग्रो होती रहे और ये ऐसा ही कुछ हमें एल एन टी फाइनेंस में भी देखने मिल रहा है। शॉर्ट टर्म में मैं यहाँ पर रॉन्ग हो सकता हूँ क्योंकि तभी मैंने हंड्रेड रुपीज के लेवल पर आपको बताया था ये स्टॉक और अभी ये Stock market crash में स्टॉक एटी रुपीज से भी नीचे आ चुका है। लेकिन दोस्तों Long Term में ये स्टॉक मुझे लग रहा है कि बहुत अच्छा कर सकता है। अभी ये बहुत स्लो मूविंग चल रहा है। अगर आपके पास कैपेसिटी है शॉर्ट टर्म में सफर करने के लिए तो ये स्टॉक बहुत अच्छा है। टेक्निकल चार्ट्स में अगर हम ये स्टॉक को देखें तो यहाँ पर से ये स्टॉक सेवेंटी रुपीज से लेकर सिक्सटी एट रुपीज का लो भी दिखा सकता है। तो अभी फिलहाल के लिए ये स्टॉक बेरिश है, लेकिन लोअर लेवल्स पर अगर आपको मिल जाए sixty five to sixty eight rupees पर तो ये स्टॉक एक बहुत बढ़िया पिक हो सकता है। तो यहाँ पर ये स्टॉक काफी ज्यादा बेरिश चल रहा है, लेकिन डिस्क्लेमर के लिए मैं आपको बता दूं कि ये स्टॉक में मैंने भी इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दिया है स्लोली एंड स्लोली। तो जितना ये स्टॉक नीचे जाता है उतना ही मेरे लिए अच्छा है क्योंकि मैं उतनी ज्यादा क्वांटिटी अक्यूमुलेट कर सकता हूँ। दोस्तों ये स्टॉक के अंदर मेरा सबसे पहला टारगेट ये टू हंड्रेड रुपीज का है जो काफी ज्यादा अग्रेसिव है और पहला टारगेट अचीव होते ही मैं आपको यहाँ पर अपडेट दे दूंगा कि आगे इसमें मैं क्या करने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों ये एक रिस्की स्टॉक हो सकता है क्योंकि कंपनी के ऊपर डेट ये काफी ज्यादा है और जो एनबीएफसी का मार्केट है India में, यहाँ पर कंपटीशन ये भी काफी हाई है। तो ये स्टॉक के अंदर अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो पहले आप अपनी ओर से स्टडी जरूर कीजिए और उसके बाद ही इसमें इन्वेस्ट कीजिए। यहाँ पर मैं आपको कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं देना चाहता, बस मैं जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करता हूँ वो बस आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मुझे नीचे कमेंट करके बताइए क्या मुझे ऐसे और भी ज्यादा से ज्यादा स्टॉक्स आपके साथ शेयर करने चाहिए या नहीं। तो वीडियो आखिर तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। yash tv को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके रखिए।